दोस्तों स्वागत है आप सभी का टेक्निकल गाइड पे और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले Ryzen के नए प्रोसेसर के बारे में जो कि है Ryzen 3100 और 3300X और ये इंडिया में लॉन्च भी हो चुका है और अवेलेबल भी हो चुका है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को और करते हैं यहाँ पे Ryzen 3 3100 और 3300X का एक छोटा सा रिव्यू इसके स्पेसिफिकेशन को देख के। तो चलिए शुरू करते हैं। और दोस्तों जो Ryzen 3 है और जो 3100 है और जो 3300X है उन दोनों की अगर मैं प्राइसिंग की बात करूँ तो इंडिया में उनकी प्राइसिंग है जो 3100 है वो वेदांत कंप्यूटर्स और एमडी कंप्यूटर्स पे अवेलेबल है और कहीं पे भी फ़िलहाल अवेलेबल नहीं है। अमेज़ोन पे भी अभी अवेलेबल नहीं हुआ है। तो जो 3100 की प्राइसिंग है वो है यहाँ पे 8600 रुपीज़ और जो यहाँ पे 3300X की प्राइसिंग है वो है 11,200 रुपीज़ के आसपास। तो दोनों की प्राइसिंग में एक अच्छा खासा डिफरेंस है और बहुत सारे इंडियन यहाँ पे जो इंडिया के पीसी यूज़र्स है वो बजट यहाँ पे बहुत मैटर करता है। तो यहाँ पे जो इनका डिफरेंस है वो काफ़ी अच्छा खासा है। अगर थोड़ा सा कम डिफरेंस होता तो यहाँ पे हम 3300X के साथ ही जाते, लेकिन फिर भी यहाँ पे 3500 भी हमें मिल जाता है 3300X से 1000 कम के प्राइस में। तो सबसे पहले बता देता हूँ मैं आपको 3100 और 3300X के बारे में। तो जो Ryzen 3100 है उसमें भी आपको चार कोर एट थ्रेड देखने को मिल जाते हैं और जो पुराने Ryzen हुआ करते थे 1200, 3200G, 2200G, उसमें सिर्फ चार कोर और चार थ्रेड होते थे। इसके साथ आया है नया चार कोर एट थ्रेड का सिस्टम और जो 3300X है उसमें भी आपको फोर कोर एट थ्रेड देखने को मिल जाते हैं। 3100 और 3300X दोनों ही बने हैं AMD के Zen 2 architecture था, यानी ये दोनों ही थर्ड जनरेशन है। PCI Gen 4 भी सपोर्ट करते हैं। और इनकी मैं बात करूँ 3100 और 3300X की, तो ये यहाँ पे जो इनकी जो मेमोरी स्पीड जो ये सपोर्ट करते हैं वो यहाँ पे है 3200 मेगाहर्ट्ज़ की DDR4 में। और यहाँ पे आपको जो क्लॉक्स देखने को मिल जाते हैं वो यहाँ पे जो 3100 है उसमें थोड़ी सी कम है, जो कि 3200G है या जो भी थर्ड जनरेशन वाले प्रोसेसर है उनसे थोड़ी सी कम है। जो 3100 है उसमें यहाँ पे क्लॉक्स है, जो बेस है वो है यहाँ पे 3.6 की और जो यहाँ पे बूस्ट है मैक्स बूस्ट क्लॉक वो यहाँ पे 3.9 गीगाहर्ट्ज़ की है। बात करें 3300X की तो 3300X में आपको थोड़ी सी यहाँ पे हायर क्लॉक स्पीड देखने को मिल जाती है। जो बेस है वो 3.8 का है और जो यहाँ पे बूस्ट है वो 4.3 गीगाहर्ट्ज़ का है। दोनों में ही आपको जो कैश साइज़ मिलता है बहुत बड़ा है यहाँ पे, यानी 18 मेगाबाइट्स का यहाँ पे टोटल कैश मेमोरी आपको देखने को मिल जाती है। इसमें कोई भी इंटीग्रेटेड जीपीयू नहीं है, तो आपको एक एक्सटर्नल ग्राफिक्स कार्ड लगाना ही पड़ेगा, जैसे कि पुराने Ryzen 1200 के साथ था। और यहाँ पे आपको बस और कुछ मैटर नहीं करता, लेकिन एक और चीज़ है CCX जो यहाँ पे चिपलेट है जो 3100 है उसमें आपको दो मिल जाते हैं, यानी यहाँ पे एक आपको एक सेट में दो कोर मिल जाएंगे, दूसरे सेट में यहाँ पे दो कोर मिलेंगे। तो यहाँ पे स्विचिंग यहाँ पे करनी पड़ेगी, तो स्विचिंग में थोड़ी सी आपको लेटेंसी देखने को मिल जाएगी। लेकिन 3300X में एक ही चिपलेट में आपको चारों कोर्स देखने को मिल जाते हैं, तो कोई भी यहाँ पे आपको जो सी पी यू उसको इतना स्विचिंग नहीं करनी पड़ेगी और यहाँ पे ज़्यादा टाइम वेस्ट भी नहीं होगा लेटेंसी के मामले में। तो सी सी एक्स यहाँ पे 3300X की यहाँ पे थोड़ी ज़्यादा अच्छी है, इसलिए मेरे ख्याल से जो उसका क्लॉक्स है 3300X की वो यहाँ पे थोड़ी ज़्यादा अचीवेबल है जो नॉर्मल वेरिएंट ही है। लेकिन यहाँ पे जो 3100 है उसमें क्लॉक्स यहाँ पे थोड़ी सी कम है, हालांकि दोनों अनलॉक्ड है तो ओवरक्लॉकिंग यहाँ पे सपोर्ट करते हैं और ये B450 में चल जाएंगे आराम से। बाकी जो एक न्यूज़ ऐसी भी आई है कि जो B550 है वो आने वाला है वो, और वो 4000 सीरीज़ को सपोर्ट करेगा, लेकिन B450 नहीं करेगा, ऐसी AMD वालों ने क्लेम किया है और बोला भी है, कंफर्म भी किया है। लेकिन देखते हैं असली में क्या होता है, क्योंकि सिर्फ एक जनरेशन के लिए पूरा यहाँ पे एक पूरा चिपसेट चेंज करना एकदम सही आइडिया नहीं रहेगा। तो मेरे ख्याल से B450 भी सपोर्टेड रहेगा यहाँ पे, लेकिन उसका देखते क्या और कैसे होना है। लेकिन ये तो 3100 और 3300X के बारे में, जो कि यहाँ पे B450 में और आपके बाकी X फाइव सेवेंटी में आराम से ईजिली चल जाएंगे। A320 में भी आराम से चल जाएगा। बायोस अपडेट शायद यहाँ पे लगेगा, लेकिन आपको वो चेक करके तभी जब आप लोग हैं आप कंफर्म कर सकते हो, या जैसा जैसे यहाँ पे आता है लॉन्चेस होते हैं और लोग सिस्टम बिल्ड करते हैं वैसे वैसे सबको पता भी लगते जाएगा यहाँ पे कि आपको बायोस अपडेट की ज़रूरत है या नहीं। अब जो 3100 है उसके आसपास तो कोई भी यहाँ पे कोई कॉम्पिटिटर नहीं है फ़िलहाल। इंटेल का अगले महीने आने वाला है कोर i3 10 generation, और उसमें भी 4 कोर 8 थ्रेड होने वाले हैं, उसकी भी बूस्ट जाएगी 4.2 तक। और देखते हैं बाकी डिटेल यहाँ पे क्या होती है। और उसके मेन फैक्टर तो प्राइसिंग रहेगा उसका, और आपको एक नए चिपसेट वाला मदरबोर्ड देखने को मिलेगा। और इंटेल की तो प्रॉब्लम आपको पता है, हर दो जनरेशन के बाद मदरबोर्ड चेंज यहाँ पे करना पड़ता है। लेकिन फ़िलहाल इंटेल अभी आया नहीं है तो इसकी प्राइसिंग भी हमें नहीं पता। लेकिन फ़िलहाल AMD के जो 3100 है राइजन, उसके आसपास आपको एक मिलता है 6 कोर 12 थ्रेड वाला CPU, वो है Ryzen 1600 जो फर्स्ट जनरेशन राइजन है। तो अगर आपको ज़्यादा कोर्स चाहिए, ज़्यादा थ्रेड्स चाहिए, ज़्यादा मल्टीटास्किंग करनी है और हैवी टास्क करने है, तो आप Ryzen 1600 के साथ भी जा सकते हो अगर आपका बजट सिर्फ 8000 है तो, वरना आप 4 कोर 8 थ्रेड के साथ भी जा सकते हो। यहाँ पे यहाँ पे इतना ज़्यादा परफॉर्मेंस में कोई आपको डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। प्लस ये थर्ड जनरेशन है, 7 नैनोमीटर पे बना है, तो ये भी एक इसकी एफिशिएंसी यहाँ पे ज़्यादा अच्छी होने वाली है।
लेकिन अगर आप थोड़ा सा यहाँ पे 8000 में 2000 रुपीज़ ऐड करोगे तो यहाँ पे आपको 3500 देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे 3300X का प्राइस है यहाँ पे 11,200 रुपीज़। तो मेरे और जो 3500 है वो यहाँ पे 1000 सस्ता भी देखने को मिल जाता है। तो 3500 में तो आपको 6 कोर 6 थ्रेड मिल जाते हैं और 3300X में 4 कोर 8 थ्रेड। तो जो 3500 है वो मेरे ख्याल से थोड़ा यहाँ पे ज़्यादा सेंस बनाता है, मतलब 10,000 के हिसाब से आपको 6 कोर 6 थ्रेड देखने को मिल जाते हैं। प्लस ये भी थर्ड जनरेशन ही है, ये सेकंड जनरेशन नहीं है। तो आपको 3500 यहाँ पे शायद ज़्यादा सेंस बनाता है लेना 3300X के, क्योंकि है तो वो 3300X एक 4 कोर ही वाला CPU, जबकि 3500 एक एक्चुअल 6 कोर्स है, तो ये आपको ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस प्रोवाइड करवाएगा। और अगर 3300X के बजाय आपको 6 कोर 12 थ्रेड चाहिए तो यहाँ पे Ryzen का 2600 भी आता है। ये सेकेंड जनरेशन है और ये यहाँ पे 12 नैनोमीटर पे बना है और इसमें भी आपको इंटीग्रेटेड GPU देखने को नहीं मिलता। तो अगर आपको आप ऐसे हो जो ज़्यादा मल्टीटास्किंग करने वाले हो या ज़्यादा हैवी काम करने वाले हो या स्ट्रीमिंग करने के लिए सोच रहे हो, तो यहाँ पे जो 2600 है वो यहाँ पे ज़्यादा सेंस बनाएगा, क्योंकि एक जनरेशन ही पुराना है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन 6 कोर 12 थ्रेड मिल जाते हैं सेम प्राइसिंग में 3300X की। वरना अगर आपका प्राइसिंग थोड़ा कम है, बजट थोड़ा कम है और आपको एक थर्ड जनरेशन ही चाहिए तो 3500 मेरे ख्याल से यहाँ पे बेटर है 3300X से। लेकिन आप दूसरी वीडियोस भी चेक कर सकते हो, बेंचमार्क भी चेक कर सकते हो। मेरे पास अभी तो कोई टेस्टिंग के लिए है नहीं सिस्टम, लेकिन फिर भी जो 3500 है वो यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा सेंस बनाता है क्योंकि इसके पास 6 कोर है और प्राइसिंग भी यहाँ पे 1000 यहाँ पे कम है। और जो 3300X है वो यहाँ पे उसकी प्राइसिंग उतनी अच्छी नहीं है। अगर ये 9000 का होता और ये जो 3100 है वो 7000 का होता तो यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा अच्छा यहाँ पे डील हो सकती थी। Ryzen 3100 8000 रुपीज़ का आपको मिल जाता है, 8600 के आसपास, तो मेरे ख्याल से वो एक अच्छा मतलब थर्ड जनरेशन भी मिल जाता है आपको, तो वो एक बेटर डील है, 3300X से अच्छा है 3100 यहाँ पे, क्योंकि इसकी जो प्राइसिंग वो एकदम परफेक्ट है। और अगर आप 3300X के प्राइसिंग पे जा ही रहे हो तो आप 2600 ले सकते हो या 3500 ले सकते हो, लेकिन जो 3100 है वो एकदम बिल्कुल भी एकदम सही है। और मेरे ख्याल से जो उसकी प्राइसिंग है वो अभी शायद थोड़ी यहाँ पे ज़्यादा है क्योंकि लॉकडाउन की वजह से, लेकिन हो सकता है बाद में यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे वैल्यू इसकी डाउन हो, जैसे जैसे सब चीज़ नॉर्मल होती रहेगी। तो अगर आप 3100 लेना चाहते हो तो उसके साथ जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन अगर 3300X लेना है तो उसके बदले आप 2600 ले सकते हो या आप 3500 ले सकते हो, जैसे आपकी नीड्स एंड रिक्वायरमेंट्स है। तो बस आज के इस वीडियो में तो इतना ही था।
3100 और 3300X के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कर देना, मन में कोई डाउट्स है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो, और कोई वीडियो सजेशन है, कुछ कंपैरिजन देखना है तो उसके लिए भी आप कमेंट सेक्शन में यहाँ पे डाल सकते हो। और अगर आपको ऐसे इंटरेस्टिंग टेक वीडियोस देखनी है तो चैनल टेक्निकल गाइड को भी कर लेना सब्सक्राइब। आज के इस वीडियो में इतना ही, और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत thank you.